जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, दीपावली आने वाली है और 13 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा भी है। ये दोनों ही दिन माँ लक्ष्मी के प्रिय दिन है, क्योंकि शरद पूर्णिमा के दिन माना जाता है कि माँ लक्ष्मी समुद्र मंथन से प्रकट हुई थी। इस दिन माँ लक्ष्मी का जन्म माना जाता है, जन्मदिन माना जाता है। और वहीं दीपावली के दिन भी माँ लक्ष्मी की ही पूजा अर्चना की जाती है, इसलिए ये दोनों ही दिन बेहद खास दिन होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे इस दिवाली तक अपने घर को धन धान्य से परिपूर्ण कर सकते हैं, अपनी इच्छाएँ पूरी कर सकते हैं और धन की जो कमी है उसे पूरा कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको 13 अक्टूबर शरद पूर्णिमा से लेकर दीपावली तक एक उपाय करना होगा, जो कि आपको प्रतिदिन करना है शरद पूर्णिमा से लेकर दीपावली तक। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा आपको मिलने लगेगी और माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी कार्य बनेंगे, धन धान्य से आप परिपूर्ण होंगे। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कि क्या उपाय आपको करना चाहिए, लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, कहा जाता है कि दैवीय शक्तियां वहां निवास करती हैं जहां सकारात्मकता वास करती है, जिससे ऐसे में माँ लक्ष्मी जो होती हैं वो संसार का आधार मानी जाती हैं। और महालक्ष्मी मात्र धन ही प्रदान नहीं करती, मात्र धन से ही सुख शांति नहीं मिलती। कहते हैं धन से भोजन खरीदा जा सकता है, भूख और स्वास्थ्य नहीं। ऐसे में रुपया पैसा हजारों के पास होता है, लेकिन पद प्रतिष्ठा, धन, यौवन, ऐश्वर्य सब मिले यह जरूरी नहीं। तो माँ लक्ष्मी की कृपा से आपको ये सभी उपलब्ध हो सकता है, क्योंकि माँ लक्ष्मी सब कुछ देने में समर्थ हैं। ऐसे में आप शरद पूर्णिमा से लेकर और दीपावली के दिन तक इस उपाय को करें। उपाय है कि सूर्यास्त के समय घर में कच्चा दूध लाकर शहद और गंगाजल उस दूध में मिलाएं और फिर इसके दो भाग कर लें। इसके बाद एक भाग से सभी पारिवारिक सदस्य स्नान करें और दूसरे भाग से सारे घर में आपको छिड़काव करना है। लेकिन ध्यान रखें, घर का कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। इसके बाद जो दूध बच जाए उसे घर के मेन गेट के बाहर धार बनाकर फैला दें। दूध आप थोड़ा सा ही ला सकते हैं और उसमें जब शहद और गंगाजल मिला लें तो उसके दो भाग कर लें और एक भाग से सभी घर के मेंबर्स के स्नान के पानी में थोड़ा-थोड़ा उसे आप डाल दें, जिससे वो सभी स्नान करें। बाकी को पूरे घर में आपको छिड़काव करना है और उसके बाद थोड़ा सा दूध आपको बचाना है, जो आपको अपने घर के मेन गेट के बाहर धार बनाकर फैला देना है। शरद पूर्णिमा से आरंभ करके दीपावली तक ऐसा करने से आपके घर की सभी नकारात्मकता नष्ट हो जाएगी, बुरी शक्तियां कभी घर में प्रवेश नहीं कर पाएंगी और जो आपके कार्य में रुकावटें थी वो सभी दूर होंगी। व्यापार मंदा चल रहा था तो व्यापार भी दूर होगा। घर में जो अस्वस्थ व्यक्ति था वो स्वस्थ होने लगेगा।
जो मानसिक तौर पर आप सभी स्वस्थ रहेंगे, शांत रहेंगे। तो इस उपाय को आप करके देखें और कमेंट करके फिर आपको हमें ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।